Hello guys, welcome back to my YouTube channel S K study way of success. और यहाँ से आज हम शुरू करने वाले हैं class twelfth biology chapter first से, जो हमारा NCERT का क्वेश्चन है, जो कि बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये हम बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ से NCERT के प्रश्न बनते रहते हैं। तो बहुत सारे कमेंट आए थे कि सर आप प्रश्नावली वाइज के जितने भी हमारे प्रश्न हैं NCERT के, उसके भी हल कराते हुए चले। तो अब हम NCERT के जितने भी क्वेश्चन हैं उसको भी करवाते हुए चलेंगे, ठीक ना। और ये बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो इसको देखिए, क्योंकि हम बोर्ड एग्जाम के लिए भी यहाँ पे मेंशन कर रहे हैं और ये बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आएंगे। वो चाहे यूपी बोर्ड हो, एमपी बोर्ड हो, बिहार बोर्ड हो, झारखंड बोर्ड हो, उत्तराखंड बोर्ड हो, राजस्थान बोर्ड हो, कोई भी बोर्ड हो, NCERT जो चलाती है उसमें ये क्वेश्चन ज़रूर से ज़रूर मेंशन किए जाएंगे। तो यहाँ पे जो प्रश्न है हमारा NCERT का पहला प्रश्न है, जीवों के लिए जनन क्यों अनिवार्य है? जीवों के लिए जनन क्यों अनिवार्य है? तो आखिरकार जीव को जनन क्यों करती हैं? तो आप जानते हैं कि कोई भी जीव होता है हमारा, वो अमर नहीं है। कोई भी जीव हमारा अमर नहीं है, यानी कि जीव का जन्म होता है तो जीव की मृत्यु भी हो जाती है। अब भैया जीव का जन्म हुआ और जीव की मृत्यु हो गई, अगर उसकी कोई संतति नहीं है तो उसकी आगे की पीढ़ी कैसे चलेगी? उसकी आगे की जो उसकी बनाए रहेगा घर और और कोई चीज़, अन्य घरेलू चीज़, तो उसकी देखभाल कौन करेगा? तो जो जीव होते हैं, जीव होते हैं अपनी अपनी संतान की प्रजाति को, यानी कि अपनी प्रजाति को निरंतरता बनाए रखने के लिए जनन क्रिया करते हैं। याद रखना कि जीव जो होते हैं अपनी प्रजाति को बनाए रखने के लिए क्या करते हैं? जनन क्रिया करते हैं, ताकि उनकी प्रजाति निरंतरता पूर्वक बनी रहे, ठीक है ना, याद रखना। तो आप क्या लिखेंगे? कोई भी जीव कोई भी जीव अमर नहीं है, अमर नहीं है, उसकी एक निश्चित अवधि के बाद, निश्चित अवधि के बाद मृत्यु हो जाती है, मृत्यु हो जाती है। इसीलिए जीव इसीलिए जीव अपनी प्रजाति की निरंतरता बनाए रखने के लिए बनाए रखने के लिए के लिए जनन या प्रजनन प्रजनन करता है, प्रजनन करता है, ठीक है ना, याद रखना, जो कि आपके लिए बहुत ही क्या है, यह इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। दूसरा क्वेश्चन है यहाँ पे आपका, जनन की अच्छी विधि कौन होती है? जो जनन की सबसे अच्छी विधि कौन मानी जाती है? जनन की अच्छी विधि सबसे कौन मानी जाती है? और ये क्वेश्चन आंसर है, इसको मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर सेंड कर दूंगा, टेलीग्राम चैनल जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, तो टेलीग्राम चैनल को जाके सब्सक्राइब कर लीजिए, वहीं पे आप नोट्स पूरे प्रोवाइड किए जाएंगे, व्हाट्सएप पे नहीं। जी हाँ, टेलीग्राम पर जाके वहीं पे टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वहीं पे इसका Pdf, इसका जो पेज है उसका हम सेंड कर देंगे, वहीं से आप इसको पढ़ सकते हैं, ठीक ना। तो जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए टेलीग्राम, वहीं पे इसकी पूरी पूरी नोट्स मिलेगी। तो जनन की अच्छी विधि कौन सी है? तो जनन की सबसे अच्छी विधि कौन सी होती है, इसको आपको बताना होता है। तो अगर हम लोग देखें तो जो जनन होता है यह सामान्यतः दो प्रकार के होते हैं। जनन कितने प्रकार के होते हैं? सामान्यतः दो प्रकार के होते हैं। सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं कि जानते हैं ये जनन हमारा होता क्या है, जनन हमारा होता क्या है। तो देखिए, जो जीव होते हैं क्या होते हैं, जो जीव होते हैं अपने समान क्या उत्पन्न करते हैं, संतान उत्पन्न करते हैं। तो जीवों का अपने समान संतान उत्पन्न करने की क्रिया को क्या कहते हैं, जनन कहते हैं। अब जो हमारे जनक होते हैं संतान उत्पन्न करते हैं, तो जनक भी पार्टिसिपेट करते हैं, या तो नर या मादा करेगा या फिर दोनों में से कोई एक करेगा। यानी कि अगर दो जनक भाग ले लेंगे तो उसे कौन सा जनक जनन कहते हैं, और जब अकेला जनन भाग जनक भाग लेगा तो उसे कौन सा जनन कहते हैं। तो सब हम जानते हैं हम लोग जनन क्या होता है। तो ध्यान देना, जीवों का संतान उत्पन्न करने की करने की क्रिया को जनन या प्रजनन कहते हैं, प्रजनन कहते हैं। तो जीवों का संतान उत्पन्न करने की क्रिया को क्या कहते हैं, जनन या फिर प्रजनन कहा जाता है। या फिर अथवा हम दूसरी परिभाषा, जनकों का संतान उत्पन्न करना जनन या प्रजनन कहलाता है, कहलाता है। तो जो जनक होते हैं क्या उत्पन्न करते हैं, संतान उत्पन्न करते हैं, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, जनन या फिर प्रजनन कहते हैं। अगर हम जनक के आधार पर देखें तो इसी जनन को दो भागों में बांटा गया है। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, जनन के प्रकार, जनन के प्रकार, जनन कितने प्रकार के होते हैं? तो जनन अगर देखें तो मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं। पहला आपका होता है लैंगिक जनन, पहला क्या होता है? लैंगिक जनन, और दूसरा हमारा क्या होता है? अलैंगिक जनन, अलैंगिक जनन। तो जनन दो प्रकार की, पहला लैंगिक जनन और दूसरा हमारा अलैंगिक जनन। अब हम देखते हैं कि ये हमारा लैंगिक जनन क्या होता है। ये हमारा क्या, लैंगिक लैंगिक जनन हमारा क्या होता है। देखिए, जब संतान उत्पन्न करने के लिए दो जनक भाग लें, जब जनन की क्रिया में दो जनक भाग लें तो उसे हम लैंगिक जनन कहते हैं, ठीक है ना। यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे, जब कोई संतान उत्पन्न करने के लिए उत्पन्न करने के लिए दो जनक भाग लेते हैं, दो जनक भाग लेते हैं लेते हैं तो उसे लैंगिक जनन कहते हैं। तो उसे कौन सा जनन कहा जाता है मेरे प्यारे बच्चों? लैंगिक जनन कहा जाता है। और वहाँ पे दिया था कि सबसे अच्छी विधि, सबसे अच्छी विधि कौन सी मानी जाती है, तो याद रखिएगा जो हमारी लैंगिक जनन विधि ही जनन की सबसे अच्छी विधि मानी जाती है, ठीक ना। यहाँ पे लिख लेंगे हम लोग कि जीवों में लैंगिक जनन विधि विधि सबसे अच्छी विधि मानी जाती है मानी जाती है। तो जीवों में लैंगिक जनन विधि सबसे अच्छी विधि मानी जाती है, क्योंकि क्योंकि इस विधि में इस विधि में विपरीत लिंग नर और मादा भाग लेते हैं, क्योंकि इसमें हमारे विपरीत लिंग भाग लेते हैं, नर और मादा, ठीक ना, जिससे जिससे नर और मादा के युग्मकों का युग्मकों का संलयन होता है, संलयन संलयन होता है, जिससे नर और मादा के युग्मकों का क्या होता है, संलयन होता है। और संलयन के फलस्वरूप और और संलयन के फलस्वरूप युग्मकों का निर्माण होता है, युग्मकों का निर्माण होता, ठीक है ना, याद रखना। तो सबसे अच्छी विधि कौन सी मानी जाती है? हमारी लैंगिक जनन विधि सबसे अच्छी विधि मानी जाती है। क्यों? क्योंकि इसमें जो हमारी संतति बनती है इसमें हमारी विभिन्नता पाई जाती है, ठीक है ना, याद रखना। सेकंड हमारा क्या आता है? अलैंगिक जनन। अब देखते हैं हमारा अलैंगिक जनन क्या होता है। तो जिसमें जिसमें कोई भी संतान उत्पन्न करने के लिए एक जनक भाग ले, अकेला एक ही हमारा जनक पेरेंट्स पार्टिसिपेट करे तो उसे हम अलैंगिक जनन कहते हैं। यानी कि ऐसी जनन विधि जिसमें एक जनक भाग लेता है भाग लेता है उसे अलैंगिक अलैंगिक जनन कहते हैं। ओके, तो ये मैं मेरे प्यारे दोस्तों इसमें हम लोग दो क्वेश्चन बताए हैं आपको। एक हमारा जीव जनन कैसे करते हैं, यानी जीव में जनन क्यों अनिवार्य है। दूसरा हमारा जनन की सबसे अच्छी विधि कौन सी मानी जाती है। और इसका जो पीडीएफ है, इसकी फोटो है, मैं आपको टेलीग्राम पे सेंड कर दूंगा। Telegram channel S K M S K M study को जरूर सब्सक्राइब करिए। ओके दोस्तों, thank you, जय हिंद।